Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 16 January 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे मेन हेडिंग यहाँ पर जो बनाई गई है वो है नेपाल में एक विमान हादसा हुआ है जिसमें पाँच भारतीयों समेत अड़सठ यात्री मारे गए हैं, यानी कि उनकी मृत्यु हो गई है। और इन अड़सठ में टोटल अगर हम बात करें तो पंद्रह विदेशी यात्री थे। इन पंद्रह जो विदेशी नागरिक थे उसमें से पाँच भारत के, चार रूस के, दो कोरिया के अलावा ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, अर्जेंटीना और इजराइल के एक एक नागरिक थे। ये जो विमान है वो नेपाल के राजधानी काठमांडू से सुबह इसने उड़ान भरी थी लगभग साढ़े दस बजे और ये पोखरा जा रहा था। पोखरा से पहले ही वहाँ पर दो हवाई अड्डे हैं, एक पुराना हवाई अड्डा और एक नया हवाई अड्डा। तो ये नए हवाई अड्डे पर लैंड करने से कुछ मिनट पहले ही एक सेती नदी पड़ती है, उसके तट पर ये जा गिरा। विमान में जितने भी अड़सठ यात्री और चार चालक दल के सदस्य थे सभी इस हादसे में मर गए हैं और अड़सठ लोग की इसमें लाश मिल चुकी है, बॉडी मिल गई है। अभी चार लोग का सर्च किया जा रहा है। ये जो नागर विमानन प्राधिकरण नेपाल यानी कि सी ए ए एन है, उन्होंने बताया कि विमान में विमान ने काठमांडू के त्रिभुवन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से सुबह दस बजकर तैंतीस मिनट पर उड़ान भरी थी। उतरने से कुछ समय पहले ही पोखरा से पुराने हवाई अड्डे और नए हवाई अड्डे के बीच में सेती नदी के तट पर ये जा गिरा है। अब इसमें दो बातें बताई जा रही हैं। एक तो ये बात बताई जा रही है कि इसका इंजन भी सही था, यानी कि सही स्थिति में था, और जो मौसम था वो भी बिल्कुल सही था और कनेक्टिविटी भी विमान के साथ सही थी। अब या तो ये मानवीय चूक है या फिर इंजन में अचानक कोई खराबी आई होगी तो उसका जांच, उसकी जांच की जाएगी। इसमें जो पांच भारतीय मरे हैं उसकी उनकी जो पहचान है वो अभिषेक कुशवाहा, विशाल शर्मा, अनिल राजभर, सोनू जायसवाल और संजय जायसवाल के रूप में की गई है। इनमें से चार जो हैं वो उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले के रहने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। जोशी मठ फिर से न्यूज़ में है क्योंकि यहाँ की जो दरारें हैं वो वाकई में चौड़ी होती जा रही हैं, यानी कि जो क्रैक है वो बढ़ता जा रहा है। इसमें जो वैज्ञानिकों की टीम गई है वो उन्होंने भी माना है कि जो दरार का एरिया है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। उत्तराखंड सरकार ने भी इसको स्वीकार कर लिया है और सचिव आपदा प्रबंधन डॉक्टर रजनीत कुमार सिन्हा ने रविवार को जोशीमठ से लौटने के बाद कहा कि बीते दो दिनों में कुछ जगहों पर भवन की जो दीवारें हैं वो दो मिलीमीटर से अधिक चौड़ी हो चुकी हैं, जो भूधसाव को निश्चित रूप पर दर्शाती हैं और इस पर अब कोई कार्रवाई करने की जरूरत बनती जा रही है। अब दरारें जो हैं शहर के उन हिस्सों में भी बन रही हैं जिन्हें अभी तक इस इस जो ये पूरा दरारें पड़ रही हैं डेंजर जोन से अलग माना जा रहा था। लेकिन अब जैसे कि डाक बंगला एरिया जो है इसका उदाहरण है, जिसमें जहां पर राहत कार्य के जो लोग गए हैं वहीं पर वो स्टे कर रहे हैं, लेकिन वहां पर भी अब दरारें आने लगी हैं, तो वहां से भी उनको दूसरी जगह शिफ्ट किया जा रहा है। इसमें अब पीएमओ की रिपोर्ट आने का इंतजार है और 20 जनवरी तक 20 जनवरी तक तैयार रहने को कहा गया है, इस रिपोर्ट को तैयार करने को कहा गया है ताकि 20 जनवरी के बाद कोई एक, तुरंत एक्शन लिया जा सके, लोगों को बचाया जा सके, पुनरुत्थान और पुनर्वास की जो व्यवस्था है उसको सुचारू रूप से कंप्लीट कर लिया जाए। यानी 20 तारीख के बाद से कोई ना कोई बड़ा एक्शन देखने को मिलेगा, या तो जोशीमठ पूरी तरीके से खाली कराया जाएगा और या फिर जो जिनमें दरारें आई हैं उनको, उन मकानों को, उन होटलों को ध्वस्त किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी छात्र कर सकेंगे हिंदुत्व की पढ़ाई। अभी तक जो हिंदुत्व के लिए कोर्स होता था वो बीएचयू में यानी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में होता था, हिंदू विश्वविद्यालय में होता था, लेकिन अब इसी तरीके का कोर्स डीयू में कराया जाएगा। इसके लिए डीयू में यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में सेंटर फॉर हिंदू स्टडीज़ यानी हिंदू अध्ययन केंद्र की स्थापना का निर्णय लिया गया है। डीयू प्रशासन ने इसके लिए अधिसूचना भी जारी कर दी है और इसके लिए सत्रह सदस्यीय समिति का गठन किया गया है। दक्षिणी परिसर के निदेशक प्रोफेसर श्री प्रकाश सिंह को इस समिति का चेयरमैन नियुक्त किया गया है और 12 जनवरी को समिति गठित हुई थी। रोस्टर बनाकर समिति की बैठक की तिथि घोषित की जाएंगी और केंद्र में किस तरह से कोर्स और शोध कराए जाएंगे इस बैठक में ही तय होगा। कोर्स इस साल से शुरू होने या फिर अगले साल से शुरू होने होगा, ये भी इस मीटिंग में ही तय किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है, एक रिकॉर्ड बना है कल जो भारत और श्रीलंका का वनडे मैच था कि वनडे इतिहास का सबसे वनडे इतिहास की सबसे बड़ी जीत इसमें दर्ज की गई है, 317 रन की 317 रन की जीत दर्ज की गई है। यानी भारत ने श्रीलंका को हराकर ये मैच जीता है और श्रीलंका 317 रन से हार गई है। इससे पहले ये रिकॉर्ड 2008 में न्यूजीलैंड के नाम था। 2008 में न्यूजीलैंड ने आयरलैंड को 290 रन से हराया था, इसलिए ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो गई है। आप इसको देख लीजिएगा, इसमें विराट कोहली ने एक रन बनाए थे। नेक्स्ट न्यूज़ है कि वंदे भारत गुलामी से आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ने का प्रतीक है। ये स्टेटमेंट दिया है नरेंद्र मोदी ने। नरेंद्र मोदी ने कल आठवीं वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन किया सिकंदराबाद से विशाखापट्टनम तक, यानी दो राज्यों को जोड़ने का काम इस वंदे भारत ने किया है, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश को। इसमें ये आठवीं वंदे भारत होगी जिसको वर्चुअली तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने झंडी दिखाकर रवाना किया और इससे पहले अभी कोलकाता में इसी तरीके की ट्रेन चलाई गई थी। आपको बता दें, कल भी हमने इस वीडियो जो दैनिक संस्करण, राष्ट्रीय संस्करण का वीडियो होता है उसमें डिस्कस किया था कि भारत की जो योजना है 2026 तक 475 वंदे भारत ट्रेन बनाने का है और जैसे ही 475 ट्रेनें बन जाएंगी भारत इसके निर्यात की तरफ बढ़ जाएगा, क्योंकि एशिया और अफ्रीका दो देशों की ने इस वंदे भारत ट्रेन के लिए रुचि दिखाई है ताकि इसका निर्यात किया जा सकेगा। अब इसमें श्रीलंका, बांग्लादेश और श्रीलंका, बांग्लादेश और एक कंट्री और थी कोई, श्रीलंका हो गई, बांग्लादेश और नेपाल, नेपाल ने इसमें रुचि दिखाई है वंदे भारत के आयात के लिए। तो अभी तो टारगेट है किस तरीके से 475 के टारगेट को पूरा किया जाए और ये 15 अगस्त तक भारत इसमें 75 और यानी कि 15 अगस्त 2023 तक 75 वंदे भारत चलाने का टारगेट है और 2026 तक 475 चलाने का टारगेट है। उसके बाद इसका निर्यात किया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो वाकई भारत के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ होगी ये। इसमें उन्होंने बोला कि जो रेलवे का बदलाव है वो सही मायने में 2014 के बाद से देखने को मिल रहा है। उससे पहले अगर हम बात करें तो रेलवे का जब पहले की गवर्नमेंट में रेलवे एक गुलामी की मानसिकता को दर्शाता था, जिसमें लॉस दिखता था, गंदगी दिखती थी, लेट लतीफ़ी दिखती थी, दुर्घटनाएं दिखती थी, लेकिन 2015 के बाद से इसमें काफ़ी चेंजमेंट देखने को मिला है और ये बातें बोली हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना जो चल रही है उसमें केंद्र सरकार ने पश्चिम बंगाल से, पश्चिम बंगाल सरकार से खर्च का ब्यौरा मांगा है, क्योंकि उनको कुछ ऐसी शिकायतें मिली हैं जिसमें धान घोटाले की बात सामने आ सकती है। अब इसमें चार सौ तिरानवे पन्नों का एक पत्र जारी हुआ है बंगाल सरकार को और इसमें प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए केंद्र धन के उपयोग के बारे में पूरा विवरण मांगा गया है। शनिवार को प्राप्त केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के पत्र में प्रधानमंत्री आवास योजना में अनियमितताओं के बारे में राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता शुभेंदु अधिकारी ने जो आरोप लगाए थे उसी के तहत इसमें क्वेश्चंस पूछे गए हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है, एलएसी पर सेना मजबूत रक्षात्मक रुख अपनाए हुए है। ये स्टेटमेंट दिया है सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे ने। उन्होंने बोला है कि भारतीय सेना वास्तविक नियंत्रण रेखा पर मजबूत रक्षात्मक रुख अपनाए हुए है और वह हर प्रकार की आकस्मिक स्थिति से निपटने के लिए तैयार भी है। जनरल पांडे ने सेना दिवस समारोह जो 15 जनवरी को होता है उसको संबोधित करते हुए उत्तरी सीमावर्ती क्षेत्रों में जिस तरीके से चीनी सैनिकों का जमावड़ा बढ़ रहा है उसको लेकर ये बातें बोली हैं।
स्थापित प्रोटोकॉल एवं मौजूदा तंत्र के माध्यम से शांति बनाए रखने के लिए विशेष कदम उठाए जा रहे हैं, इस पर भी उन्होंने फोकस किया। जनरल पांडे ने जम्मू और पंजाब के सीमावर्ती इलाकों में ड्रोन के जरिए जो हथियारों और नशीले पदार्थों की तस्करी हो रही है, उसकी कोशिशों को भी नाकाम करने नाकाम करने के लिए जिस तरीके से सैन्य दल जुटा है, उसकी भी उन्होंने तारीफ करी और बोला है कि जो हमारी सेना है वो इन सब तरीकों को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद करने में सक्षम है और कर भी रही है। उन्होंने अपनी सेना की बड़ाई करी, हौसला बढ़ाया कि हमारी सेना भारत की हर तरफ की सीमा की रक्षा के लिए पूरी तरीके से मुस्तैद हैं और नागरिक हमारे निश्चिंत रह सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। भ्रष्टाचार के मामलों की जांच में रिटायर्ड अधिकारियों को ना करें शामिल, सीवीसी, केंद्रीय सतर्कता आयोग। उन्होंने बोला है कि बैंकों, बीमा कंपनियों और केंद्र सरकार के विभागों में विभागों से भ्रष्टाचार के मामलों की जांच में सेवानिवृत्त कर्मचारियों को शामिल न किया जाए। अब क्या होता है कि देखिए, जैसे अगर वो जांच सही नहीं करते हैं या फिर वो खुद उसमें लिप्त हो जाते हैं तो उनके खिलाफ कोई अनुशास अनुशासनात्मक कार्रवाई नहीं की जा सकेगी, यानी कि अनुशासनात्मक कार्रवाई नहीं की जा सकेगी। यह सेवानिवृत्त अधिकारियों के मामले में संभव नहीं हो सकता है क्योंकि वो तो रिटायर हो चुके हैं। और उनके और आयोग ने अगस्त 2000 में निर्देश दिया था कि किसी भी संगठन में सतर्कता पदाधिकारी पूर्णकालिक कर्मचारी होने चाहिए और सतर्कता संबंधी कार्यों के लिए किसी सेवानिवृत्त कर्मचारी को नियुक्त न किया जाए। आयोग ने 13 जनवरी के अपने आदेश में भी इसी चीज को दोहराया है। यह भी देखा गया है कि कुछ संगठन अभी भी जांच के लिए जांच अधिकारी के तौर पर सेवानिवृत्त कर्मचारियों को ही नियुक्त कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं कि सुरक्षा ऑडिट के बाद सुधारे 8000 से अधिक जोखिम वाले क्षेत्र। देखिए, सड़क दुर्घटना सुरक्षा जो होती है वो सप्ताह चल रहा है और ये 11 से 17 जनवरी तक चल रहा है। सुरक्षित सफर के लक्ष्य को पूरा करने के लिए राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण सुरक्षा ऑडिट से संबंधित अपनी नीति के तहत पिछले दो सालों में पैंतीस हजार किलोमीटर से अधिक नेशनल हाईवे का सुरक्षा ऑडिट कर रहा है। हालांकि लगभग एक लाख पैंसठ हजार किलोमीटर नेशनल हाईवे का यह लगभग एक चौथाई ही है, लेकिन इस दौरान 8000 जोखिम वाले स्थानों को इस ढंग से ठीक करने की पहल हुई है कि वे आने वाले समय में दुर्घटना का गवाह न बन पाएं। एनएचएआई के अधिकारी इस ऑडिट को रोड सेफ्टी के लिए अहम मानते हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं।
बिजनेस पेज में दो न्यूज़ हैं हमारे लिए। पहली न्यूज़ है कि रियल एस्टेट को मिले महंगे कर्ज से मुक्ति। अब देखिए, जो कोरोना महामारी के बाद से बढ़ती हुई वैश्विक महंगाई है, उसके बावजूद 2022 में देश के रियल एस्टेट उद्योग के लिए अच्छा रहा, यानी कि खूब इसमें बिक्री की गई। लेकिन अब ब्याज दरों के महंगे दौर में इस उद्योग के लिए वर्ष 2023 व इसके बाद के लिए कुछ चुनौतियां पैदा होती दिख रही हैं, क्योंकि आरबीआई ने क्या किया है कि लगातार रेपो रेट में बढ़ोतरी की है। हर कोई पूरा कैश देके तो ले नहीं सकता है मकान या फिर फ्लैट, तो इसलिए वो कर्ज लेते हैं बैंकों से, और ईएमआई इतनी बढ़ चुकी है कि शायद वो ईएमआई देने में भी सक्षम ना हो या फिर वो फ्लैट जो खरीदने की अपनी योजना है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। ऐसे में रियल एस्टेट खास तौर पर छोटे और जो मंझले बिल्डर होते हैं या मकीन, मकान खरीदने में लोगों को ज़्यादा टैक्स छूट देने के पक्ष में है। लेकिन सवाल ये है कि क्या वित्त मंत्रालय टैक्स टैक्स राहत देकर ज़्यादा लोगों को नए मकान खरीदने के लिए प्रोत्साहित करेगा, खासतौर पर तब जब होम लोन वालों को पहले से ही ये सुविधा दी जा रही है। अगर हम बात करें तो मौजूदा सरकार रियल एस्टेट क्षेत्र में ज़्यादा पारदर्शिता लाकर कंपनियों और ग्राहकों को राहत देने की मंशा हमेशा से ही रखती है और दिखा भी रही है। अगर हम बात करें वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस, सॉरी, दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए, तो आम बजट जो एक फरवरी को पेश होना है, इसके लिए विचार मंथन का दौर लगभग समाप्त हो चुका है। केंद्रीय वित्त मंत्री पहले ही स्पष्ट कर चुके हैं कि आगामी बजट पिछले साल की तर्ज पर ही होगा, यानी मैन्युफैक्चरिंग और रोजगार सृजन पर जोर होगा। छूट की बहुत संभावना नहीं है। Research company Knight Frank India, इनके जो चेयरमैन हैं शिशिर बैजल, उन्होंने बोला है कि रियल एस्टेट के लिए तीन प्रमुख मांगों का जिक्र उन्होंने जो एक रिपोर्ट तैयार करी है उसमें किया है। इसमें बकाया होम लोन के मूलधन की राशि को धारा 80 सी से अलग करना, धारा 24 के तहत होम लोन पर देय ब्याज पर छूट की मौजूदा सीमा को 5 लाख करना और मकान किराए से 3 लाख रुपए तक के आय कर से अधिक छूट देना। उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार करी है जिसमें ये तीन बातें बोली हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं जो है इंटरनेशनल पेज से। इसमें पहली न्यूज है कि वैश्विक शक्ति के रूप में बड़ा केंद्र बन रहा है भारत। अब देखिए, पहली बार एक प्रमुख पाकिस्तानी अखबार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत के बढ़ते वैश्विक प्रभाव और विश्व मंच पर देश के बढ़ते कद की सराहना की है। एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने भारत को उस मुकाम तक पहुंचा दिया है जहां से देश ने अपनी प्रभुता और प्रभाव का विस्तृत जाल फैलाना शुरू कर दिया है। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में भारत ने विदेश नीति के मोर्चे पर हर तरफ से जीत हासिल की है, चाहे वो चाइना से विवाद हो या फिर कई ऐसे समझौते हों, रूस और यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है उसमें जो विश्व समुदाय एक तरफ और रूस एक तरफ हो गया था, उसके बावजूद भारत ने अपनी विदेशी कूटनीति के द्वारा ही रूस से कच्चे तेल का आयात किया, जबकि अमेरिका स्पष्ट तौर पर मना कर रहा था, दबाव बना रहा था, लेकिन भारत ने उसको दरकिनार किया और सस्ती दरों पर ही रूस से तेल आयात किया, जबकि कई देशों ने रूस से तेल आयात करने से मना कर दिया था। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो भारत की विदेश नीति को, कूटनीति को खूब प्रमुखता से और मजबूत ढंग से पेश करती है। नेपाल के प्रधानमंत्री प्रचंड जो हैं वो जल्द ही भारत की यात्रा भी कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि वह तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री पद का कार्यभार संभालने के बाद अपनी पहली विदेश यात्रा के रूप में जल्द ही भारत जाएंगे। Communist party of Nepal Maoist centre के अड़सठ वर्षीय नेता प्रचंड ने नेपाल के प्रधानमंत्री के रूप में पिछले साल 26 दिसंबर को शपथ ग्रहण की थी। इससे पहले उन्होंने नेपाली कांग्रेस के नेतृत्व वाले चुनाव में पूर्व गठबंधन को नाटकीय रूप से पीछे छोड़कर ये जीत हासिल की थी। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। दावोस सम्मेलन में जुटेंगे दुनिया भर के दिग्गज, भारत की अहम भागीदारी। देखिए, स्विट्जरलैंड के दावोस में सोमवार से वैश्विक नेताओं का सम्मेलन शुरू होगा। इसमें भारत के 100 सदस्य समेत हजारों प्रतिनिधि विभाजित दुनिया में सहयोग के विषय पर चर्चा करेंगे, यानी कि थीम होगी विभाजित दुनिया में सहयोग। विश्व आर्थिक मंच यानी डब्ल्यू ई एफ की पिछली वार्षिक बैठक सामान्य प्रचलन से हटकर गत वर्ष मई में आयोजित करनी पड़ी थी। दावोस शिखर सम्मेलन आमतौर पर जनवरी में आयोजित होता रहा है। कोरोना महामारी संबंधी प्रतिबंधों के कारण ऐसा नहीं हो पाया था। इसके पहले वर्ष 2021 में बैठक भी ऑनलाइन ही हो पाई थी। और बात करें महामारी से जुड़े कुछ प्रतिबंधों के अब भी कायम रहने, यूक्रेन में जारी युद्ध और भू राजनीतिक स्थिति के आर्थिक दुष्प्रभावों के साथ-साथ स्वास्थ्य संकट ने इस बार की बैठक को काफी दिलचस्प बना दिया है। चलिए, तो ये आज का यानी 16 जनवरी 2023 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।